Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का STUDY WITH BUDDHASEN के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि महत्वपूर्ण Current Affairs, बिल्कुल जैसा आप देख पा रहे हैं महत्वपूर्ण Current Affairs हमारे वीडियो में आपको मिलेगा और ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे आपको जो आपके एग्जाम में फंसेंगे ही फंसेंगे। ये सभी के सभी क्वेश्चन आपके वन लाइनर होंगे और बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लेकर आते हैं। आपने हमारे वीडियो अगर आपने देखा है तो आपको बखूबी पता होगा, जो आपके आने वाले सभी परीक्षाओं में उपयोगी हैं वही प्रश्न आपको इस वीडियो में मिलेंगे। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, देर ना करते हुए हर एक क्वेश्चन को फटाफट से और जल्दी से करते हैं, क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से वही क्वेश्चन करवाते हैं जो आपके एग्जाम में आने की संपूर्ण संभावना होती है। हाल ही में भारत ने किस देश को हराकर S A F F U twenty football championship जीती है? जैसा कि आप लोग अगर एग्जाम देते हैं तो आपको पता होगा, फुटबॉल हो गया, क्रिकेट हो गया, इन सबसे एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में फंसता ही फंसता है। तो हाल ही में भारत ने किस देश को हराकर S A F F U twenty football championship जीती है? तो बांग्लादेश को हराकर C S A F F U twenty football championship जीती है। अगर किसी भी बच्चे का अभी हाल ही में कोई एग्जाम है, वनडे एग्जाम, तो ये क्वेश्चन बिल्कुल दिमाग में सेट करके जाइएगा एग्जाम देने से पहले। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत हाल ही में कहां आयोजित की जाएगी? तो हाल ही में भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत आपको ध्यान रखना है राजस्थान में आयोजित की जाएगी। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में छपेगा। देखिए, हम ऐसे क्वेश्चन लाते हैं जो आपके एग्जाम में फंसे, ढेर सारे क्वेश्चन इस पे हम लाकर और आपको बेहद समय जो आपका तैयारी का है वो खराब नहीं करना चाहते, ये बात आप ध्यान रखिएगा। आप वीडियो को लाइक करिए या शेयर करिए ना करिए वो आपके ऊपर है, लेकिन हम आपका मूल्यवान समय नहीं नष्ट करना चाहते। बस आपको 10 से 12 मिनट के अंदर वो सभी क्वेश्चन करवाएंगे, सिर्फ जो आपके एग्जाम में आएंगे। फालतू के ढेर सारे क्वेश्चन हम यहाँ लेकर नहीं आते हैं, ये बात आप ध्यान रखिएगा। उसके लिए आप किसी भी प्रकार का कमेंट ना करिएगा, क्योंकि हम सीधे तौर पे आपसे कहना चाहते हैं, हम वही कराएंगे आपको क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में फंसे। हाल ही में किस देश ने ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास आयोजित किया है? तो चीन ने हाल ही में, चीन देश ने ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास आयोजित किया है। आपको याद रखना है, सैन्य अभ्यास से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बार-बार कहने की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए आप लोगों को। बस आप कॉपी और पेन लेकर बैठिए, सभी क्वेश्चन को नोट डाउन करते हुए चलिए।
हाल ही में जगदीप धनखड़ भारत के कौन से नंबर के उपराष्ट्रपति चुने गए हैं? तो चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ चुने गए हैं, ये बात आपको याद रखना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप क्रेडिट तभी दीजिएगा जब आपको वीडियो पसंद आएगी। आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर इंडिया की उड़ान परियोजना शुरू की है गूगल ने। गूगल ने आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर इंडिया की उड़ान परियोजना शुरू की है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। देखिए, थोड़ा सा आप अपना मूल्यवान समय निकालकर हमारे वीडियोज को अवश्य देखिएगा, उसके बाद आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको हमारा वीडियो कैसे लगा। हाल ही में वनडे में 8000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज कौन बने हैं? तो तमीम इकबाल। ये हाल ही में वनडे में 8000 रन बनाने वाले बांग्लादेशी बल्लेबाज बने हैं, तो आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने ODOP उपहार सूची के डिजिटल संस्करण का अनावरण किया है? पीयूष गोयल जी ने अभी हाल ही में ODOP उपहार सूची के डिजिटल संस्करण का अनावरण यानी शुभारंभ किया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में NISG के साथ समझौता विज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो हाल ही में आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने NISG के साथ समझौता विज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। देखिए, ये वेरी इंपॉर्टेंट तो नहीं कह सकते, लेकिन आप याद रखना चाहे तो याद कर लें, ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा ठीक है। हाल ही में आज़ाद हिंद फौज के मेजर का निधन हुआ है, उनका नाम क्या है? ईश्वर लाल। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सुभाष चंद्र बोस से जुड़ा हुआ है। तो आज़ाद हिंद फौज के मेजर का हाल ही में निधन हुआ है, उनका नाम है ईश्वर लाल। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किस पूर्व भारतीय खिलाड़ी को हाल ही में डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया है? सुरेश रैना को। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये खिलाड़ी हैं और साथ में इन्हें हाल ही में डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया है, तो आपको सुरेश रैना जी को याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर। भारत का पहला हिमालय मसाला उद्यान कहाँ स्थापित किया गया है? तो रानीखेत आपको याद रखना है। भारत का पहला हिमालयन मसाला उद्यान रानीखेत में स्थापित किया गया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने पंचामृत योजना शुरू की है? तो आपको याद रखना है, उत्तर प्रदेश राज्य ने हाल ही में पंचामृत योजना शुरू की है। तो ये भी क्वेश्चन आपका वेरी इंपॉर्टेंट है Pet वालों के लिए खास तौर से, तो आपको ये क्वेश्चन नोट डाउन कर लेना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न है, गरिमा हजारिका का निधन हाल ही में हुआ है, वे कौन थी? तो वे एक शास्त्रीय नृत्यांगना थी गरिमा हजारिका। तो आपको याद रखना है गरिमा हजारिका का निधन हाल ही में हुआ है, वे एक शास्त्रीय नृत्यांगना थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न है, हाल ही में कौन सा आईआईटी डिजिटल लेन देन में एनपीसीआई की मदद करेगा? तो आईआईटी कानपुर एनपीसीआई की मदद करेगा। अभी हाल ही में आईआईटी डिजिटल लेन देन में एनपीसीआई की मदद आईआईटी कानपुर करेगा, तो आपको याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर। गाय गोद लेने के लिए हाल ही में पूर्ण कोटि दत्तू योजना को शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो कर्नाटक। कर्नाटक राज्य हाल ही में गाय गोद लेने के लिए पूर्ण कोटि दत्तू योजना शुरू करने वाला पहला राज्य बना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न, हाल ही में भारत पे ने किसे नए सीएफओ के रूप में नामित किया है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपका एक डिजिटल लेन देन से संबंधित है। हाल ही में भारत पे ने नलिनी नेगी नए सीएफओ को नामित किया है, तो आपका नलिनी नेगी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। कौन हाल ही में फॉर्च्यून ग्लोबल 500 लिस्ट 2022 में लगातार नौवें साल कौन सी कंपनी शीर्ष पर रही है? तो आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन बेहद ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में ये पूछेगा। तो आपको बताना है कौन हाल ही में फॉर्च्यून ग्लोबल 500 लिस्ट 2022 में लगातार नौवें साल कौन सी कंपनी शीर्ष पर रही है? तो वॉलमार्ट आपको याद रखना है 500 की लिस्ट में लगातार ये नौवें साल शीर्ष पर रही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश के पूर्व बॉक्सिंग विश्व फेमचान का निधन हुआ है? तो ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया देश के पूर्व बॉक्सिंग विश्व फेमचान का निधन हुआ है। तो आपको ये भी क्वेश्चन अभी हाल ही में आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपको याद रखना है। हाल ही में उत्तरी अरब सागर के ऊपर निगरानी मिशन को पूरा कर किस देश की नौसेना की ऑल वीमेन एयर क्रू इतिहास रच दिया है? तो वुमेन यहाँ होना चाहिए, सही कर लीजिएगा इसको। ये भारत आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि हाल ही में उत्तरी अरब सागर के ऊपर निगरानी मिशन को पूरा कर भारत देश ने, भारत देश की नौसेना की हाल ही में वुमेन एयर क्रू ने इतिहास रच दिया है। तो ये बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए, इसको नोट डाउन कर लीजिए अपने कॉपी में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न है और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, बजरंग पुनिया ने कुश्ती स्पर्धा में हाल ही में कौन सा पदक जीता है? ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। तो बजरंग पुनिया ने कुश्ती स्पर्धा में हाल ही में स्वर्ण पदक जीता है। बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर तभी करिएगा जब आपको वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो। तो हमें अभी आप कोई भी क्रेडिट ना दीजिए, पहले आप पूरे वीडियोज को देखिए, उसके बाद आप क्रेडिट अपना दे सकते हैं, आपकी इच्छा के ऊपर है। आशा करूंगा कि आपको वीडियो अच्छी ज़रूर लगेगी। और हम एक बार फिर से ये कहेंगे कि ढेर सारे क्वेश्चन ला करके आपको बोझ टाइप का आपके दिमाग में नहीं डालना चाहते, सिर्फ आपको वही क्वेश्चन करने हैं। अगर आप हमसे जुड़े हैं तो ये बात आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ आपको वही क्वेश्चन करने हैं जो आपके एग्जाम में आए या आने की संपूर्ण संभावना हो। फालतू के ढेर सारे क्वेश्चन आप याद करके अपना समय बेकार ना करें, अपनी अच्छी तैयारी करें जो आपके आने वाले भविष्य को बनाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट अगले वीडियो में। Thank you for watching.